नमस्कार दर्शकों, आज का हमारी चर्चा का विषय है क्या IVF me Ectopic Ho sakti Hai. जो IVF करता है और पेशेंट के लिए भी एक बहुत ही दुख भरी कहानी है, क्योंकि IVF में एक्टॉपिक हो जाती है तो पेशेंट के सारे जो पैसे हैं वह वेस्ट हो जाते हैं और उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाते कि हमने IVF करवाया और IVF के बावजूद जब हमने embryo uterus में रखे तो वो embryo जो है वो ट्यूब में कैसे चले गए और एक्टॉपिक कैसे हो गई। IVF की एक्टॉपिक्स में भी वैरायटी है, जैसे अगर हम दो बेबी रखते हैं तो कई बार ये हेट्रोटोपिक हो जाती है। हेट्रोटोपिक का मतलब है कि एक बेबी uterus में जाके बैठ जाता है, दूसरा बेबी ट्यूब में जाके बैठ जाता है। जो IVF की एक्टॉपिक है उसका इंसिडेंस 1% रहता है। जनरल पॉपुलेशन में भी एक्टॉपिक का इंसिडेंस 1 टू 2% रहता है। तो IVF में जो एक्टॉपिक का जो इंसिडेंस है वह जितना जनरल पॉपुलेशन में उतना ही है, कम भी नहीं है, ज़्यादा भी नहीं है। अब IVF में एक्टॉपिक कैसे हो जाती है? अगर हमने embryo बनाए, uterus में रख दिए तो embryo ट्यूब में कैसे चले गए? तो इसके बारे में बहुत सारी पॉस्टुलेशंस हैं, बहुत सारे जो है अंदाज लगाया जाता है कि ऐसा क्यों हो जाता है। तो IVF में जब हम embryo रखते हैं तो सिर्फ embryo नहीं रखते, embryo के साथ कुछ मीडिया रहता है, क्योंकि अकेला embryo जाकर uterus में नहीं डाला जा सकता, उसके साथ कुछ, अ, मीडिया रहता है। तो जो मीडिया है उसमें embryo जो है वह स्विम करता रहता है और वह स्विम करते करते इधर उधर घूमता भी रहता है, और जब वो इधर उधर घूमता रहता है कई बार वो साथ साथ ग्रो भी करता है। तो अगर ट्यूब में एडिशंस होती हैं तो वो ट्यूब में जाकर वहाँ फंस जाता है और वहाँ फंस के फिर वो बाहर नहीं आ पाता, तो कई बार वहीं रुक जाता है। जो IVF की एक्टॉपिक्स हैं उनके बारे में जो एक अच्छी चीज़ है वो ये है कि क्योंकि IVF में 2 हफ्ते बाद रिजल्ट आने की स्कैनिंग होनी ही है, और क्योंकि हम उसमें बार-बार पेशेंट को मॉनिटर करते रहते हैं, क्योंकि हम उनको अपनी देखरेख में रखते हैं, तो IVF की एक्टॉपिक्स जो हैं वो ज़्यादातर फटती नहीं है। बहुत कम चांस है कि IVF की एक्टॉपिक जो है वो फट जाए, क्योंकि सबसे पहले कि हमने वैसे ही जब रिज़ल्ट पॉजिटिव आया है तो उसके 2 हफ्ते बाद तो मिनिमम पेशेंट को बुलाना ही होता है, यानी कि 6 हफ्ते। 6 हफ्ते में एक्टॉपिक्स यूजुअली नहीं फटती। अगर उससे पहले पेशेंट को इंस्ट्रक्शंस होती हैं कि अगर आपके पेट में दर्द हो रही है या आपको कोई भी दिक्कत हो रही है तो आप हॉस्पिटल में आ सकते हैं, क्योंकि पेशेंट डॉक्टर की देखरेख में ही रहता है तो बहुत जल्दी डायग्नोसिस बन जाता है कि ये जो है ये ectopic pregnancy है, ये uterus में नहीं बैठी है और ये बाहर बैठी है, तो हमें बहुत जल्दी पता चल जाता है। और IVF की एक्टॉपिक्स जो हैं वो 99% जो हैं वो मेडिकली मैनेज हो जाती हैं, यानी कि डॉक्टर जो IVF करते हैं अगर बाय चांस उनके ही पेशेंट के IVF से एक्टॉपिक हो जाती है तो एक तो बहुत ज़्यादा डॉक्टर बुरा फील करते हैं कि एक्टॉपिक क्यों हो गई या कैसे हो गई, या क्योंकि पेशेंट को समझाना भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है at that point of time, क्योंकि बहुत सारा पैसा खर्च हुआ होता है IVF के ऊपर, तो डॉक्टर को भी बहुत ज़्यादा, अ, रिस्पॉन्सिबिलिटी फील होती है इस बात के लिए। तो वो जो है बहुत ज़्यादा हमारी टेंडेंसी होती है कि हम जो है इसको सर्जिकली मैनेज करने तक नहीं लेके जाएं, हम इसको मेडिकली मैनेज करें, इसको हम दवाओं से मैनेज करें। टॉपिक जो है वो सिंगल बेबी है और वो सीधा ट्यूब में जाके बैठा है और uterus में कोई बेबी नहीं है, तो इसको जो है मेडिकली मैनेज करना बहुत आसान होता है। जो heterotopic pregnancy है, यानी कि एक बेबी uterus में बैठ गया और एक बेबी ट्यूब में बैठ गया, तो इसमें जो है मेडिकल मैनेजमेंट मुश्किल होती है, क्योंकि अगर हम बच्चे, ए, ए, मतलब जो लेडी को कोई भी टीका लगाएंगे तो वो जो नॉर्मल प्रेगनेंसी है uterus के अंदर गई है उसके ऊपर भी असर कर सकता है। इसलिए heterotopic pregnancy में यूजुअली सर्जरी करना हम प्रेफर करते हैं। अब सर्जरी जो है, अगर heterotopic pregnancy में सर्जरी की जाती है तो सर्जरी जो है उसमें हम थोड़ा प्रेशर एब्डोमिनल कम रखते हैं, तो उससे जो है ज़्यादातर uterus वाली प्रेगनेंसी को कुछ नहीं होता और uterus वाली प्रेगनेंसी बचाई जाती है और ट्यूब वाली प्रेगनेंसी निकाल दी जाती है। बहुत कम ऐसे patients होते हैं जिनमें जो है ट्यूब में प्रेगनेंसी बड़ी होती है, नज़र नहीं आती और वह फट भी जाती है। ऐसा होने की संभावना काफ़ी कम होती है क्योंकि IVF में बहुत ज़्यादा पहले ही टेस्टिंग और स्कैनिंग हो रही होती है। अब ectopic pregnancy अगर हो जाती है तो अगर मान लीजिए ये वाले टाइम मैनेज हो जाता है तो उसके बाद जो है next time frozen embryos use करके पेशेंट की प्रेगनेंसी की जा सकती है। अब ऐसी क्या सावधानियां बरती जाती हैं कि जिस पेशेंट को IVF से एक्टॉपिक हो गई है उनमें हम ऐसा आगे क्या करें कि उनको दोबारा से एक्टॉपिक ना हो। इसमें कुछ चीज़ें हैं जैसे कि हम मीडिया कम यूज़ करते हैं, थोड़ा लो इम्प्लांटेशन करते हैं और इससे जो है प्रेगनेंसी के जो ectopic pregnancy की जो संभावना है वह कम हो जाती है। जिन patients की नेचुरली एक्टॉपिक हुई होती है उनके चांसेस IVF में भी एक्टॉपिक होने के ज़्यादा रहते हैं। अगर किसी पेशेंट को बार बार एक्टॉपिक हो रही है नेचुरल प्रेगनेंसी में भी, तो IVF में भी अगर बार बार एक्टॉपिक हो रही है तो ऐसे patients की दोनों ट्यूबें जो हैं वह या बंद कर दी जाती हैं या निकाल दी जाती हैं। ट्यूबें जो हैं वह ही प्रॉब्लम का कारण होती हैं। फाइनली इस वीडियो के माध्यम से हम यही कहना चाहते हैं कि क्या IVF में एक्टॉपिक हो सकती है, तो इसका जवाब है हाँ, IVF में भी एक्टॉपिक हो सकती है। जबकि हमने embryo बनाकर uterus में डाले हैं फिर भी वह इधर उधर घूमते रहते हैं और कई बारी ट्यूब में जाकर चिपक जाते हैं। इसमें डॉक्टर का कोई खास दोष नहीं होता है, इसमें पेशेंट की बॉडी के फैक्टर्स होते हैं जिसके कारण IVF में एक्टॉपिक होने की संभावना रहती है। बेटर ये होता है कि इसको एक बहुत ही मच्योर तरीके से मैनेज किया जाए और फिर पेशेंट को आगे गाइड किया जाए कि आपको आगे कैसे करना चाहिए। डॉक्टर जो है वो आपको आगे आगे गाइड करते रहेंगे तो फाइनली आप जो है लाइव बर्थ तक पहुंच पाएंगे। अगर आपको इस टॉपिक पे कोई क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।